हेलो दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। साथियों, हम लोग Uttar Pradesh R O A R O 2023 के लिए Practice Set सॉल्व कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत पेपर फर्स्ट सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कराया जा रहा है। यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे वीडियो के महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। अभी जो Practice Set सॉल्व कराया जा रहा है वह GS WORLD द्वारा पब्लिश किए गए टेस्ट सीरीज को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत यह टेस्ट नंबर पाँच है। और टेस्ट नंबर पाँच में अभी जैसे सब्जेक्टिव टेस्ट जो चल रहा है उसमें जनरल साइंस के हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने दोस्तों साथियों के साथ वीडियो जरूर शेयर करें और इसका पीडीएफ भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके आप और जो एक दो बार आप खुद से भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो चलिए इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। और लेकिन वीडियो से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, पुस्तक रिफ्लेक्शन निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? नारायण वाघुल, निर्मला सीतारमण, उर्जित पटेल या फिर शशि थरूर। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, नारायण वाघुल द्वारा पुस्तक रिफ्लेक्शन लिखा गया है। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या है? Option A. और इसका विमोचन 28 अप्रैल 2023 को मुंबई में निर्मला सीतारमण द्वारा नारायणन वाघुल द्वारा लिखित पुस्तक का विमोचन किया गया था, रिफ्लेक्शन, जिसका नाम क्या है? रिफ्लेक्शन। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को 26 अप्रैल 2023 को रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार कितने वर्षों बाद दिया गया है? चौवन, चौंसठ, संतावन या फिर सड़सठ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। दलाई लामा को यह जो पुरस्कार दिया गया है वो चौंसठ वर्ष बाद दिया गया है। दलाई लामा को जो, जो पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ उनसठ में दिया गया था, लेकिन उस समय वो अपने देश से निष्का-, निष्कासित या कह सकते हैं कि तिब्बत पे चीन का अधिकार होने के बाद दलाई लामा अपने देश से आ गए थे कहाँ पे? भारत में, और भारत के हिमाचल प्रदेश में रहते हैं। तो चौंसठ वर्ष बाद जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार जो टीम प्रदान करती है, जो संस्था है, उस संस्था द्वारा स्वयं जो है आकर के हिमाचल प्रदेश में जहाँ वह रहते हैं वहाँ पर यह पुरस्कार दिया गया है। तो याद रखिएगा, उन्हें जो पुरस्कार प्राप्त हुआ है वह चौंसठ वर्ष बाद प्राप्त हुआ है। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और रमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है वह फिलीपींस के सरकार द्वारा, फिलीपींस के जो सातवें राष्ट्रपति रमन मैग्सेसे थे उनकी याद में दिया जाता है और यह पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन से दिया जा रहा है। उन्नीस सौ सत्तावन से जो है यह पुरस्कार दिया गया था, मतलब इसकी पुरस्कार की घोषणा उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी और उन्नीस सौ सत्तावन से ही दिया जा रहा है। और इन्हें दलाई लामा को जो यह पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ उनसठ है, ठीक है। उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया था और चौंसठ वर्ष बाद 2023 में यह पुरस्कार उन्हें प्राप्त हुआ है। और रमन मैग्सेसे पुरस्कार की जो स्थापना की गई थी वह उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई थी। और रमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार के नाम से भी इसे जाना जाता है। फिलीपींस के सरकार द्वारा यह दिया जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B. निम्नलिखित में से कौन सा विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में मन जाना जाता है? किस दिन को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में मनाया जाता है, आपको बताना है। सोलह अप्रैल, अठारह अप्रैल, छब्बीस अप्रैल या फिर अट्ठाईस अप्रैल। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। और 2023 की जो थीम है वह महिला और आईपी त्वरित नवाचार और रचनात्मकता, यह जो है इसकी थीम है 2023 की। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। हाल ही में मनामुदुरई मिट्टी के बर्तनों को अपनी अनूठी शैली और शिल्प कौशल के लिए भौगोलिक संकेतक अर्थात जीआई टैग प्रदान किया गया है। यह किस राज्य से संबंधित है? तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या फिर तमिलनाडु। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। यह तमिलनाडु का मिट्टी का बर्तन है जिसे हाल ही में जीआई टैग या भौगोलिक संकेतक प्रदान किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Bharat ने अशांति से प्रभावित सूडान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था? Operation Kaveri, operation Godavari, operation Krishna या फिर ऑपरेशन नर्मदा। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, ऑपरेशन कावेरी चलाया गया था। और इसमें भारत द्वारा इसमें भारत द्वारा आईएनएस सुमेधा का सहारा लिया गया था। कह सकते हैं कि भारतीय नौसेना द्वारा आईएनएस सुमेधा के माध्यम से ऑपरेशन कावेरी चला करके सूडान में जो भारतीय फंसे थे उन्हें वापस निकाला गया था या फिर से देश लाया गया था। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, इसमें आईएनएस सुमेधा का सहारा लिया गया था। ऑप्शन ए सही है। हुरून का ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत में कितनी यूनिकॉर्न है? 132, 138, 142, 146। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। वर्तमान समय में भारत में जो यूनिकॉर्न की संख्या है वह एक सौ अड़तीस है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हाल ही में कौन सी वो कंपनी है जिस जो यूनिकॉर्न बनी है, ठीक है, करेंट में कौन सी कंपनी यूनिकॉर्न बनी है ये बताइएगा। और वर्तमान समय में 138 यूनिकॉर्न है और यूनिकॉर्न के मामले में भारत जो है विश्व में तीसरे नंबर पे है। भारत विश्व में तीसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे अमेरिका है, पहले नंबर पे अमेरिका है, दूसरे नंबर पे चीन है और तीसरे नंबर पे है भारत यूनिकॉर्न के मामले में, जहाँ पे यूनिकॉर्न की कुल संख्या 138 है।
निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना है? कोलंबिया, पेरू, सीरिया या फिर अफगानिस्तान? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, सीरिया विश्व का सबसे बड़ा नार्को स्टेट है, जहाँ पे जो मादक पदार्थ हैं उनका बहुत ही अधिक मात्रा में यहाँ से निर्यात होता है। और इसकी मुद्रा का जो मतलब सीरिया की करेंसी या सीरिया की विदेशी मुद्रा का जो एक बहुत ही मेजर पार्ट है, लगभग नब्बे प्रतिशत जो पार्ट है वह इसी से आता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C, Syria. हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफ ए ओ ने कृषि खाद्य प्रणालियों में महिलाओं की स्थिति पर एक रिपोर्ट जारी किया है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उप सहारा अफ्रीका में साठ प्रतिशत पुरुषों के रोजगार की तुलना में छाछठ प्रतिशत महिलाओं का रोजगार कृषि खाद्य प्रणालियों से संबंधित है। दक्षिण एशिया में श्रम बल में इकहत्तर प्रतिशत महिलाएँ कृषि खाद्य प्रणालियों में काम करती हैं, जबकि पुरुषों की संख्या सैंतालीस प्रतिशत है। आपको बताना है कौन सा विकल्प सही है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों विकल्प जो है आपके सही हैं, ऑप्शन सी सही है। यूएनएफपीए रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? दस से उन्नीस वर्ष आयु वर्ग, भारत में जनसंख्या की बात हो रही है, दस से उन्नीस वर्ष आयु वर्ग की जो जनसंख्या है भारत में वो अठारह प्रतिशत है। दस से चौबीस वर्ष की आयु की तीस प्रतिशत, पंद्रह से चौंसठ अड़सठ और पैंसठ वर्ष से ऊपर के जो लोग हैं वो सात प्रतिशत हैं। यह भारत की बात हो रही है। तो आपको बताना इसमें कौन सा विकल्प गलत है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दस से चौबीस वर्ष की संख्या तीस प्रतिशत या गलत है। देखिए पच्चीस प्रतिशत जो जनसंख्या है वह जीरो से लेकर के चौदह वर्ष की है। कितनी प्रतिशत? पच्चीस प्रतिशत, ठीक है। और दस से लेकर उन्नीस आयु वर्ग में जो जनसंख्या है उसका अनुपात है कितना? अठारह प्रतिशत, दस से लेकर के उन्नीस। तीसरे नंबर पे दस से लेकर के चौबीस आयु वर्ग में है, इनकी जो संख्या है दस से लेकर के चौबीस आयु वर्ग में इनकी संख्या है छब्बीस प्रतिशत। और पंद्रह से लेकर के चौंसठ आयु वर्ग में जो जनसंख्या है उसकी प्रतिशतता है कितनी? अड़सठ प्रतिशत। और पैंसठ प्रतिशत से ऊपर लोगों का संख्या कितना है? सात प्रतिशत। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ये जो sorry option C, option B जो है वो आपका गलत है। दस से लेकर चौबीस वर्ष की संख्या तीस प्रतिशत यह गलत है। इनकी संख्या कितनी है? दस से लेकर के चौबीस वर्ष के लोगों की जो संख्या है वो छब्बीस प्रतिशत है, ठीक है। और वर्तमान आंकड़ों के अनुसार जो U N F P A का नया रिपोर्ट आया है इसके अनुसार भारत विश्व का सर्वाधिक आबादी वाला देश है, चाइना जो है दूसरे नंबर पे आ गया है। तो ये भी याद रखिएगा कि विश्व जनसंख्या रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? U N F P A द्वारा। और इस समय वर्तमान में भारत विश्व में सर्वाधिक आबादी वाला देश है, चाइना जो है दूसरे नंबर पे आ गया है। और भारत की सर्वाधिक आबादी जो है वह युवा वर्ग है, ठीक है, जहाँ से जहाँ पे पंद्रह उम्र से लेकर के पंद्रह वर्ष से लेकर के चौंसठ वर्ष के लोगों की जो संख्या है वो अड़सठ प्रतिशत है। इसका जो सही आंसर था वो है आपका ऑप्शन बी, दस से चौबीस, यह गलत है।
वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? संस्कृति मंत्रालय अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक परिसंघ के सहयोग से नई दिल्ली में पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस शिखर सम्मेलन का विषय है समकालीन चुनौतियों पर प्रतिक्रिया, अभ्यास के लिए दर्शन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। दोनों विकल्प जो हैं बौद्धिक संपदा या कह सकते हैं कि जो विश्व बौद्धिक शिखर सम्मेलन हुआ था उसके बारे में दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन सी सही है। इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? नई दिल्ली में। ग्रामीण महिलाओं के लिए संगठन से समृद्धि योजना का शुभारंभ कब किया गया था? 4 अप्रैल 2023 को, 8 अप्रैल 2023, 12 अप्रैल 2023 या 18 अप्रैल 2023 को। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 18 अप्रैल 2023 को संगठन से समृद्धि योजना का शुभारंभ किया गया था। और इसका जो शुभारंभ है ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह द्वारा किया गया था। महिलाओं को स्वयं सहायता समूहों से जोड़ने के लिए इसका, इसकी शुरुआत की गई है, ठीक है। और वर्तमान समय में जो एस, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं की जो संख्या है वह कितनी है? 9 करोड़ है, जिसे भविष्य में 10 करोड़ करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। इसके माध्यम से सेल्फ हेल्प जो ग्रुप है इससे महिलाओं को, मतलब 10 करोड़ महिलाओं को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। और वर्तमान में इससे कितनी महिलाएं जुड़ी हैं? 9 करोड़ जुड़ी हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Wisden T twenty player of 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? हरमनप्रीत कौर इस लिस्ट में स्थान बनाने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को पुरुष खिलाड़ियों में 2022-23 के लिए विश्व का सबसे शानदार क्रिकेटर चुना गया है। शुभमन गिल को T twenty cricketer of the year चुना गया है। विजडन अठारह सौ नवासी से हर साल यह लिस्ट जारी करता है। आपको बताना है कौन सा विकल्प गलत है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी गलत है। अन्य सभी विकल्प जो हैं T twenty player of the 2023 के संदर्भ में सभी विकल्प सही हैं, सी गलत है। मैलकम अधिसेसिया पुरस्कार 2023 के लिए निम्नलिखित में से किसे चुना गया है? गीता मित्तल, अक्षता मूर्ति, ईशिता देव या उत्सा पटनायक। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उत्सा पटनायक को मैलकम अधिसेसिया पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। और यह जो पुरस्कार है अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक को 2023 के लिए चुना गया है। और 2022 का जो पुरस्कार है वह भारतीय अर्थशास्त्री प्रभात पटनायक को दिया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, मैलकम अधिसेसिया पुरस्कार 2022 भारतीय अर्थशास्त्री प्रभात पटनायक को दिया गया था, जबकि 2023 का मैलकम अधिसेसिया पुरस्कार जो है वह उत्सा पटनायक को दिया गया है। सही आंसर क्या है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
गंगा संग गंगा समग्र अविरल गंगा निर्मल गंगा कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर पश्चिम बंगाल? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तराखंड सरकार द्वारा गंगा समग्र अविरल गंगा निर्मल गंगा कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। गंगा नदी को जीवंत और फिर उन्हें स्वच्छ बनाने के लिए उत्तराखंड सरकार द्वारा इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। सही आंसर क्या है? Option A. हाल ही में पत्रकार तारिक फतेह का निधन हो गया है। यह किस देश के मूल निवासी थे? भारत, पाकिस्तान, सऊदी अरब या फिर बांग्लादेश? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यह पाकिस्तान के मूल निवासी थे जिनके द्वारा कनाडा का नागरिकता ग्रहण किया गया था और हाल ही में इनकी मृत्यु हो गई है। ऑप्शन बी सही है। वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन रहा? चाइना, रूस, संयुक्त अरब अमीरात या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार अमेरिका रहा। इसके पहले क्या था? इसके पहले भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार चाइना था, लेकिन वर्तमान समय में भारत का सबसे बड़ा जो व्यापारिक साझेदार है वह अमेरिका हो गया है। ऑप्शन डी सही है। आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक ने मार्च 2022 में की तुलना में मार्च 2023 में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की थी? तीन दशमलव छः, चार दशमलव छः, पाँच दशमलव छः या फिर छः दशमलव छः? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन दशमलव छः प्रतिशत। दो हज़ार बाईस की तुलना में 2023 में जो कोर क्षेत्र हैं, जिन्हें कोर क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी जिन्हें माना जाता है, और इनकी जो वृद्धि दर है वह तीन दशमलव छः प्रतिशत थी। और इसमें अगर कोर क्षेत्र की अगर हम बात करें, इसमें मुख्य रूप से कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट, बिजली सहित या आठ ऐसे उद्योग हैं जिन्हें कोर क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, तीन दशमलव छः प्रतिशत। किस देश ने चैट जीपीटी का प्रतिद्वंदी giga chat AI chatbot launch किया है? चीन, रूस, जापान या फिर ईरान? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, रूस द्वारा चैट जीपीटी को टक्कर देने के लिए giga chat AI chatbot launch किया गया था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, रूस। विश्व की पहली रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट का क्या नाम है जो चेक इन प्रक्रिया के माध्यम से यात्रियों का मार्गदर्शन करेगी? सोफिया, हनाया, सारा या फिर एरिका? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका नाम है सारा। ठीक है, तो सही आंसर है ऑप्शन सी। और इसे दुबई के वित्तीय जिले में एक नए सेट सिटी चेक इन और ट्रैवल स्टोर लॉन्च करने की घोषणा की गई है। और दुबई सरकार द्वारा एक नया जो असिस्टेंट है, चेक इन असिस्टेंट, सारा के नाम से इसे शुरू किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C. मलेरिया उन्मूलन पर एशिया पैसिफिक लीडर्स कॉन्क्लेव का मेजबान कौन सा देश रहा? फिलीपींस, ब्राजील, नाइजीरिया या फिर भारत? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, भारत।
भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार क्या होगा? छोटा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, कोई परिवर्तन नहीं होगा। बर्फ की गुप्त ऊष्मा का मान कितना होता है? 20 कैलोरी प्रति ग्राम, 40 कैलोरी प्रति ग्राम, 60 कैलोरी प्रति ग्राम या 80 कैलोरी प्रति ग्राम। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, बर्फ की गुप्त ऊष्मा का मान 80 कैलोरी प्रति ग्राम होता है। सही आंसर है ऑप्शन डी। चंद्रमा पर लोलक घड़ी ले जाने पर उसके आवर्तकाल में क्या परिवर्तन होगा? आवर्तकाल बढ़ जाएगा, आवर्तकाल घट जाएगा, आवर्तकाल अनंत हो जाएगा या फिर आवर्तकाल पर कोई परिवर्तन नहीं होगा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, आवर्तकाल बढ़ जाएगा। देखिए चंद्रमा पर लोलक घड़ी ले जाने पर उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा क्योंकि चंद्रमा पर जी का मान जो है पृथ्वी के जी के मान का एक बट्टा छः गुना होता है, ठीक है, जिस कारण पृथ्वी पर लोलक घड़ी के का जो आवर्तकाल है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ऑप्शन ए सही है। निम्नलिखित में से डॉपलर प्रभाव का उपयोग नहीं है। इसका उपयोग वायु में उड़ते विमान के वेग का अनुमान लगाने के लिए किया जाता है, जल के भीतर चलती पनडुब्बी का वेग ज्ञात करने में किया जाता है, तारों तथा गैलेक्सियों की गति का अनुमान लगाया जाता है या फिर निर्वात या वायु में प्रकाश का वेग ज्ञात किया जाता है। इसका सही आंसर क्या है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, निर्वात या वायु में प्रकाश का वेग ज्ञात किया जाता है, यह गलत है। अन्य तीनों विकल्प सही हैं। किसी बिंदु पर द्रव का दाब निर्भर करता है द्रव के घनत्व पर, भार पर, द्रव्यमान पर या उसके आयतन पर। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, द्रव के घनत्व पर। द्रव में दाब में द्रव में दाब के नियम के अनुसार किसी बिंदु पर द्रव का जो दाब है वह द्रव के घनत्व पर निर्भर करता है। तो सही आंसर क्या है? ऑप्शन ए। आपेक्षिक घनत्व का मान मापा जाता है किससे? हाइड्रोमीटर से, हाइग्रोमीटर से, बैरोग्राफ से या क्रोनोमीटर से। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, हाइड्रोमीटर मीटर द्वारा मापा जाता है। आपेक्षिक घनत्व को हाइड्रोमीटर द्वारा मापा जाता है। सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, सैद्धांतिक तौर पर अधिकतम ताप की कोई सीमा नहीं होती है, परंतु न्यूनतम ताप की सीमा होती है। किसी भी वस्तु का ताप माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड से कम नहीं हो सकता। आपको बताना है कौन सा विकल्प गलत है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी जो है वो सही है। किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उद्भासन काल निर्भर करता है किस पे? पदार्थ की दूरी पर, पदार्थ के प्रकार पर, कैमरे की गुणवत्ता पर या पदार्थ की चमक पर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, पदार्थ की चमक पर डिपेंड करता है। ऑप्शन डी सही है।
प्रकाश के रंगों के अपवर्तनांक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कांच में बैंगनी रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम और उसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, और कांच में लाल रंग का जो वेग है वह सबसे अधिक होता है और अपवर्तनांक सबसे कम होता है। आपको बताना है कौन सा विकल्प सही है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, दोनों विकल्प जो है वो आपके सही है। कांच में बैंगनी रंग का जो बैंगनी रंग में बैंगनी रंग के जो प्रकाश का वेग है वो सबसे कम होता है और अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, और लाल रंग का जो वेग है वह सबसे अधिक होता है और अपवर्तनांक सबसे कम होता है। ऑप्शन सी सही है। निम्नलिखित किस दर्पण विशेष के सामने खड़े होने पर मनुष्य को अपना सिर और शरीर वास्तविक आकार से छोटा दिखाई देता है, जबकि टांगे वास्तविक आकार की दिखाई देती हैं? उत्तल एवं अवतल, अवतल एवं समतल, उत्तल एवं समतल या केवल उत्तल। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, उत्तल और समतल दर्पण। ऑप्शन सी सही है। मायोपिया से ग्रसित व्यक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मायोपिया मतलब निकट दृष्टि दोष और हाइपर मायोपिया मतलब दूर दृष्टि दोष। मायोपिया में क्या होता है कि निकट की वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, लेकिन दूर की वस्तु देखने में हम सक्षम नहीं होते हैं। तो इस रोग से ग्रसित व्यक्ति को नज़दीक की वस्तुएं दिखाई देती है परंतु दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट देखिए, विद्युत फ्यूज का प्रयोग परिपथ में लगे उपकरणों की सुरक्षा के लिए किया जाता है या किसका बना होता है? पीतल और टीन का, टीन और सीसा का, पीतल और तांबा का, या फिर सीसा और तांबा का। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, टीना और सीसा का यह बना होता है, जिसमें टीन का जो टीन की जो मात्रा है वह होती है तिरसठ प्रतिशत, तिरसठ प्रतिशत टीन की मात्रा होती है और इसमें सीसा की मात्रा होती है सैंतीस प्रतिशत। ठीक है, तो याद रखिएगा ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट देखिए, इसमें दो आपके एक दूसरे से सुमेलित करना है। ठीक है, एलिटेम, एलिटेम क्या है? एलिटेम की अगर हम बात करें तो यह एक कृत्रिम स्वीटनर, कृत्रिम मधुरक है। सेंटिल ट्राई, सेंटिल ट्राई जो है यह धनायनी अपमार्जक है, धनायनी अपमार्जक है। मिथाइलो सेल सेटिल ट्राई मिथाइलमोनियम ब्रोमाइड यह धनायनी अपमार्जक है। उसके बाद है आपका फेनेलजीन। फेनेलजीन क्या है? फेनेलजीन जो है यह अवसाद रोधी एक दवा है, अवसाद रोधी दवा है। और नोरेनथीन ड्रोन यह क्या है? यह प्रतिजन क्षमता बढ़ाने वाली एक औषधि है, नोरेनथ्रिनजन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दो तीन एक चार। परजीवी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? डोडर की कई प्रजातियां उद्यान कृषि हॉर्टिकल्चर उद्योग में खरपतवार की समस्या का कारण है। डोडर पौधा परपोषी पौधे से जुड़ने के बाद अपनी जड़ प्रणाली को खो देता है या फिर नष्ट कर देता है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, दोनों विकल्प सही है।
प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, मैग्नीशियम या फिर जलवाष्प। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान ऑक्सीजन गैस जो है यह निर्मुक्त होती है। ऑप्शन ए सही है। लेंज का नियम किस संरक्षण के नियम का एक रूप है? संवेग, ऊर्जा, पर्यावरण या फिर विद्युत। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यह ऊर्जा संरक्षण के नियम का एक उदाहरण है। ठीक है, तो याद रखिएगा लेंज का जो नियम है ऊर्जा संरक्षण के नियम का एक रूप है। ऑप्शन बी सही है। फिटकरी गंदे पानी को शुद्ध कर देता है, किस विधि द्वारा यह गंदे पानी को शुद्ध करता है? प्रभावी आसवन द्वारा, स्कंदन द्वारा, अवशोषण द्वारा या फिर अपोहन द्वारा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, स्कंदन द्वारा जो है फिटकरी गंदे पानी को शुद्ध कर देता है। ऑप्शन बी सही है। निम्नलिखित में से किस तत्व की कमी से घेघा रोग होता है? आयोडीन, फास्फोरस, कैल्शियम या फिर सल्फर। इसका सही आंसर ऑप्शन ए, आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है और आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाता है। ठीक है, तो सही आंसर क्या है? ऑप्शन ए, जिस कारण घेघा रोग हो जाता है। पावर ट्रांसफार्मर की कार्यप्रणाली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस नियम या सिद्धांत पर आधारित है? फैराडे, हुक, ओम या फिर लुईस। इसका सही आंसर ऑप्शन ए, यह फैराडे के नियम पर आधारित है। ऑप्शन ए सही है। पावर ट्रांसफार्मर की कार्यप्रणाली जो है फैराडे नियम पर आधारित है। रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंग किस प्रकार की तरंगों का उदाहरण है? अवरक्त किरण, अल्फा तरंग, सूक्ष्म तरंग या फिर बीटा तरंग। इसका सही आंसर ऑप्शन सी, यह सूक्ष्म तरंग का उदाहरण है। एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन मापी जाती है स्ट्रोबोस्कोप द्वारा, एनीमोमीटर द्वारा, एयरोमीटर द्वारा या फिर अल्टीमीटर द्वारा। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, स्ट्रोबोस्कोप द्वारा उड़ते हुए चक्के की गति प्रति सेकेंड घूर्णन मापी जाती है। ऑप्शन ए सही है। निम्नलिखित में से कम तापमान को मापने वाला यंत्र क्या है? हाइग्रोमीटर, बैरोमीटर, टोकोमीटर या फिर क्रायोमीटर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, क्रायोमीटर। मनुष्य की सुनने की क्षमता कितनी होती है? बीस हर्ट्ज से कम, बीस हर्ट्ज से बीस दो सौ हर्ट्ज तक, या फिर बीस हर्ट्ज से दो हज़ार हर्ट्ज या बीस हर्ट्ज बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, मानव की जो सुनने की क्षमता होती है वह बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है। तो सही आंसर क्या है? Option D. कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक निम्नलिखित में से कौन है? सिलिका, क्वार्ट्ज, माइका या फिर सीनेबार। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक होता है सिलिका। ऑप्शन ए सही है। पदार्थ का परमाणु सिद्धांत सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तावित किया गया था? अर्नेस्ट रदरफोर्ड द्वारा, मोजले द्वारा, मैक्सवेल द्वारा या जॉन डाल्टन द्वारा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जॉन डाल्टन द्वारा। निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग बादलों की ऊंचाई, वेग तथा उसकी गति की दिशा मापने के लिए किया जाता है? नेफोस्कोप का, एपीडास्कोप का, क्रोनोमीटर का या पेरिस्कोप का। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, नेफोस्कोप का उपयोग किया जाता है मापने के लिए।
निम्नलिखित में से किस ताप पर पारा अतिचालक बन जाता है? माइनस दो सौ अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस एक सौ अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, या फिर माइनस अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड या तीन सौ अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, माइनस दो सौ अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर तापा तापमान पर पारा जो है एक अतिचालक बन जाता है। ऑप्शन ए सही है। कैथोड किरणों के गुणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कैथोड किरणों को केवल गैस का प्रयोग करके पैदा किया जा सकता है। कैथोड किरणें अदृश्य होती हैं और सीधी रेखा में चलती हैं। कैथोड किरणों का वेग प्रकाश के वेग से अधिक होता है। कैथोड किरणें फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन सी, कैथोड किरणों का वेग प्रकाश के वेग से अधिक होता है या गलत है। कैथोड किरणों का जो वेग है वह प्रकाश के वेग का एक बट्टा दस गुना होता है। ठीक है, एक बट्टा दस गुना होता है। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, सी गलत है। चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह सेकेंड, एक मिनट अट्ठाईस सेकेंड, चार मिनट सोलह सेकेंड या दो मिनट अट्ठाईस सेकेंड। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी तक आने में एक मिनट अट्ठाईस सेकेंड का समय लगता है। और सूर्य से प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट बीस सेकेंड। तो दोनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चंद्रमा से आने में एक मिनट अट्ठाईस सेकेंड का समय लगता है और सूर्य से प्रकाश को पृथ्वी तक आने में आठ मिनट बीस सेकेंड का समय लगता है। सही आंसर क्या है? Option B. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सभी विद्युत चुंबकीय तरंगे फोटॉन की बनी होती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं। आपको बताना इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर ऑप्शन सी, दोनों विकल्प सही हैं। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? कांसा जो सी यू और जेड एन का मिश्रण होता है, डच मेटल ए आई और एम जी का मिश्रण है, ए एल और एम जी का एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के मिश्रण से बनता है डच मेटल, मोने मोने मोनेल मेटल या क्यू और एन आई से बनता है, रोज मेटल एस एन और पी बी से बनता है। आपको बताना है कौन सा विकल्प सही है। इसका सही answer option C Monel metal जो है जिसमें कॉपर और निकिल होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C. निम्नलिखित में से कौन से अमलगम नहीं बनाते हैं? लोहा और प्लेटिनम, कोबाल्ट और निकिल, केवल टंगस्टन या उपयुक्त में से सभी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी धातुएं जो हैं इनके द्वारा अमलगम नहीं बनाया जाता है। तो सही आंसर क्या है? Option D. ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन जिसे टीएनजी के नाम से जाना जाता है, इसके संदर्भ में कौन सा विकल्प गलत है? यह एक रंगहीन तैलीय द्रव है, इसे नोबल तेल के नाम से भी जाना जाता है। यह डायनामाइट बनाने के काम आता है। इसे बनाने में पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है। इसका सही आंसर क्या है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, डी जो है गलत है। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन टीएनजी यह सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ ग्लिसरीन की अभिक्रिया करके बनाया जाता है। तो सही आंसर क्या है? Option D.
निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन उर्वरक नॉर्वेजियन सॉल्टपीटर के नाम से जाना जाता है? Calcium nitrate, calcium cyanamide, ammonia sulphate या यूरिया। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, कैल्शियम नाइट्रेट को नॉर्वेजियन सॉल्टपीटर के नाम से जाना जाता है। तो सही आंसर क्या है? Option A. Photochromatic कांच किस कारण धूप में स्वतः ही काला हो जाता है? कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण, सिल्वर ब्रोमाइड के कारण, कैडमियम सल्फेट के कारण या फिर मैंगनीज डाइऑक्साइड के द्वारा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, सिल्वर ब्रोमाइड के कारण फोटोक्रोमैटिक कांच धूप में स्वतः ही काला हो जाता है। सही आंसर है ऑप्शन बी। कैमरा या दूरबीन का लेंस बनाने में किस कांच का उपयोग किया जाता है? पायरेक्स, फील्ड कांच, क्रुक्स कांच या सोडा कांच। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कैमरा या दूरबीन का लेंस बनाने में फील्ड कांच का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन बी सही है। अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? गर्म एलुमिना, निकेल, प्लेटिनम का चूर्ण या क्यूप्रिक क्लोराइड। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, इसमें जो है गर्म एलुमिना का उपयोग किया जाता है अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में। ऑप्शन ए सही है। यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूध का घनत्व बढ़ जाएगा, दूध का घनत्व कम हो जाएगा, दूध का आयतन बढ़ेगा या दूध का आयतन घटेगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो इसका घनत्व जो है वो बढ़ जाएगा। दूध में पानी मिला, पानी मिलाने पर उसका जो घनत्व है वो कम हो जाएगा, लेकिन क्रीम निकालने पर उसका घनत्व बढ़ जाएगा। ऑप्शन ए सही है। बर्फ जमने में जिलेटिन क्यों मिलाया जाता है? बर्फ को सिल्ली बनने में, बर्फ की परत को मोटा करने के लिए, बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए या उपयुक्त में से सभी। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बर्फ जमने में इसमें जिलेटिन मिलाया जाता है ताकि बर्फ जल्दी ना पिघले। ऑप्शन सी सही है। हड्डियों में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है? चौदह प्रतिशत, बारह, दस या फिर आठ। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, हड्डियों में फास्फोरस की जो मात्रा है वह आठ प्रतिशत होती है। मिट्टी में क्षारकत्व को घटाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? यूरिया, चूने का पत्थर, जिप्सम या फिर फास्फोरस। मिट्टी की क्षारीयता को दूर करने के लिए मिट्टी में जिप्सम मिलाया जाता है। ऑप्शन सी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? Potassium carbonate pearl ash, iron pyrites बेवकूफ़ों का सोना, पारा क्विक सिल्वर या उपयुक्त में से सभी। आपको बताना है कौन सही सुमेलित है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी विकल्प जो है वो सही सुमेलित है। पोटेशियम कार्बोनेट को पर्ल एस कहा जाता है, आयरन पायराइट को बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है और पारा को क्विक सिल्वर कहा जाता है। सभी विकल्प जो है वो सही है। नेक्स्ट देखिए, निकिल, क्रोमियम और आयरन की मिश्र धातु है नाइक्रोम, ब्रिटेनिया धातु, बैबिट धातु या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए नाइक्रोम।
निम्नलिखित में से किसका उपयोग अपमार्जक चूर्ण बनाने में किया जाता है? Sodium carbonate, sodium hydro hydroxide, sodium chloride या पोटेशियम नाइट्रेट। इसका सही answer option B sodium hydroxide sodium hydroxide. इसका उपयोग जो है अपमार्जक चूर्ण बनाने में किया जाता है। सही आंसर क्या है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सोडियम हाइड्रोक्साइड। अम्ल एक क्या है? यौगिक मिश्रण तत्व या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर ऑप्शन है अम्ल जो है यह एक प्रकार का यौगिक है, ऑप्शन ए सही है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। सामान्य शरीर में पाए जाने वाले तत्वों की औसत मात्रा में ऑक्सीजन के बाद किसका स्थान आता है? कैल्शियम का, हाइड्रोजन का, कार्बन का या फिर सल्फर का। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑक्सीजन के बाद शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कार्बन पाया जाता है। ठीक है, देखिए ऑक्सीजन हमारे शरीर में लगभग हमारे शरीर के पैंसठ प्रतिशत भाग में ऑक्सीजन पाया जाता है, या कह सकते हैं कि हमारे शरीर का पैंसठ प्रतिशत भाग जो है ऑक्सीजन है। और कार्बन इसमें जो है अट्ठारह प्रतिशत पाया जाता है, हाइड्रोजन दस प्रतिशत, नाइट्रोजन तीन प्रतिशत। ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C carbon. Next देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित करना है। कुछ राशियां दी गई हैं और उनका मात्रक दिया गया है, इसे जो है आपको सुमेलित करना है। विद्युत आवेश, विद्युत आवेश का जो मात्रक है वो कूलाम होता है। विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। विद्युत धारिता या विद्युत प्रतिरोध का जो मात्रक है वो ओम है और विद्युत धारिता का मात्रक है फैराडे। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी एक दो तीन चार। आतिशबाजी के दौरान लाल चटक रंग किसकी उपस्थिति के कारण उत्पन्न होता है? बेरियम, स्ट्रॉन्शियम, सोडियम या फिर रेडियम। इसका सही आंसर ऑप्शन बी, आतिशबाजी के दौरान जो लाल चटक रंग देखने को मिलता है वह स्ट्रॉन्शियम की उपस्थिति के कारण उत्पन्न होता है। तो सही आंसर क्या है? Option B. नेक्स्ट देखिए, उत्तर प्रदेश के दो पंचायतों को मिला राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 से नवाजा गया है। यह किस जिले में स्थित है? प्रयागराज जौनपुर, प्रयागराज वाराणसी, सिद्धार्थनगर मुरादाबाद या गाजियाबाद कानपुर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सिद्धार्थनगर और मुरादाबाद। नेक्स्ट देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पहली महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस जिले में की जाएगी? देवरिया, गोरखपुर, अयोध्या या फिर हापुड़। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश में पहले महिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो प्रस्तावित है वह गोरखपुर जिले में है। इसकी स्थापना कहाँ की जाएगी? गोरखपुर में। ये था आज का last question. I hope video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो या किसी भी प्रकार का कोई सजेशन हो, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। लाइक कर, आपके लाइक करने से हमें अंदर से मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे कंटेंट के साथ जितना अपना एफर्ट लगा सकते हैं वो लगाएं, और आप लोगों के लिए कि आप लोगों की तैयारी में थोड़ी बहुत जो हम अपना मदद कर सकते हैं वो करें। तो वीडियो ज़रूर लाइक कर दिया करिए। और ये टेस्ट नंबर पाँच था। इसके बाद जो है GS WORLD के सभी टेस्ट जो है फुल टेस्ट है, ठीक है, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो उन्हें सॉल्व किया जाएगा। फिर उसके बाद जो है PCS MANTRA के टेस्ट सीरीज को सॉल्व किया जाएगा और उसके पेपर फर्स्ट और पेपर सेकेंड दोनों के Practice Set अवेलेबल हैं। तो PCS मंत्रा का जब Practice Set सॉल्व कराया जाएगा तो जीएस और हिंदी दोनों जो आपके पेपर हैं, दोनों पेपर को प्रॉपर सॉल्व कराया जाएगा। और जैसा कि इसमें करंट अफेयर का वेटेज भी अच्छा खासा रहता है, तो हो सकता है कि कुछ दिनों में करंट अफेयर की जो मैगजीन है, चाहे घटनासार या घटना चक्र वो आ जाए, तो उसे भी प्रॉपर कवर कराया जाएगा। और करंट करंट अफेयर में भी कम से कम एक साल के करंट अफेयर को प्रॉपर कवर किया जाएगा। मतलब मान के चलिए कि दिसंबर या जनवरी से लेकर के और एग्जाम तक के जो भी करंट अफेयर है उनको प्रॉपर अच्छे से कवर किया जाएगा, ताकि करंट अफेयर का सेक्शन भी आप लोगों का स्ट्रॉन्ग रहे और वहाँ से भी क्वेश्चंस अगर आ रहे हैं तो आप उसे अच्छे से अटैम्प्ट कर लें। ठीक है, तो कोशिश यही रहेगी कि हम जितना अच्छा कंटेंट बना पाएँ, जहाँ से मटेरियल मिल रहा है अच्छे मटेरियल पढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, पढ़ने के लिए बहुत है। अगर एक सब्जेक्ट हम पढ़ेंगे तो एक ही सब्जेक्ट में आपकी पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन वो सब्जेक्ट ख़त्म नहीं होगा। तो हमें क्या है, हमें बस सिलेक्शन लेना है, तो सिलेक्शन के प्रॉस्पेक्टिव से क्या ज़रूरी है, कितना ज़रूरी है, बस उसे पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो आप लोग अगर देखना चाहें तो पिछले साल के क्वेश्चंस पेपर उठा करके देख सकते हैं कि ROARO में कैसे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, कैसे पुटअप होते हैं। ठीक है, तो एक आइडिया लग जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।